गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। आज का हमारा टॉपिक है parallel plate capacitor. Parallel plate capacitor. बेटा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कर लेना। और इस टॉपिक में बेटा हम पैरेलल प्लेट कैपेसिटर शुरू कर रहे हैं। इसके बाद और भी आएंगे पैरेलल प्लेट कैपेसिटर के, और इस टॉपिक के जो रिजल्ट है उनके अंदर यूज होंगे। तो इस टॉपिक को थोड़ा सीरियसली कर लेना, आपके फ़ायदे में रहेगा। बेटा ये मोस्ट कॉमनली यूज्ड कैपेसिटर है, parallel plate capacitor most commonly used capacitor है। पैरेलल प्लेट कैपेसिटर के अंदर बेटा दो थिन मेटेलिक प्लेट होती है, एक प्लेट वन और एक plate two. Parallel plate capacitor most commonly use capacitor है। इसके अंदर दो थिन मेटेलिक प्लेट होती हैं जो एक दूसरे के पैरेलल होती है। ये दोनों एक दूसरे के बिल्कुल पैरेलल होती है बेटा। इनमें से एक प्लेट जो है वो इंसुलेटिंग स्टैंड के ऊपर होती है, दूसरी प्लेट जो है वो अर्थंड होती है बेटा। तो आपको समझ में आया होगा कि पैरेलल प्लेट कैपेसिटर क्या होता है। मोस्ट कॉमनली यूज्ड कैपेसिटर होता है। इसके अंदर दो थिन मेटेलिक प्लेट्स होती हैं जो एक दूसरे के पैरेलल होती हैं। इनमें से एक इंसुलेटिंग स्टैंड पे होता है और दूसरा अर्थंड होता है। ये जो प्लेट्स हैं इनका एरिया ए है बेटा, दोनों का ही एरिया ए है, और इनके बीच में जो सेपरेशन है वो डी है। आप इस प्लेट को जब क्यू चार्ज देते हैं, इस प्लेट को आपने चार्ज कितना दिया, क्यू, तो इस प्लेट के इनर फेस के ऊपर भी उतना ही चार्ज अपीयर हो जाता है, लेकिन वो नेगेटिव चार्ज रहेगा। आउटर फेस पे उतना ही पॉजिटिव चार्ज अपीयर होता है, लेकिन अर्थंड होने की वजह से वो जमीन के अंदर चला जाता है। आप इस चीज का ध्यान रखें। तो आपने दो चार्ज दोनों प्लेट को नहीं दिया है बेटा, आपने चार्ज दिया है मात्र एक प्लेट को। आपने प्लेट वन थी उसको चार्ज दिया है क्यू, Due to charging by induction plate number two के ऊपर भी चार्ज अपीयर होंगे और जो पॉजिटिव चार्ज था वो अर्थन होने की वजह से जमीन में चला गया है। तो यहां पे चार्ज कितना हो गया बेटा? माइनस क्यू होगा, एग्जैक्टली इसके बराबर ही। अब देखते हैं, चलिए सरफेस चार्ज डेंसिटी कितनी होगी। सरफेस चार्ज डेंसिटी सिग्मा, तो बेटा यहां सिग्मा कितना होगा? वो होगा Q upon A। इस प्लेट की सरफेस चार्ज डेंसिटी इतनी होगी, उसकी सरफेस चार्ज डेंसिटी कितनी होगी? माइनस क्यू अपॉन ए। अब बेटा यहां माइनस आ रहा है तो ये माइनस सिग्मा, तो ये surface charge density plate number two की हो गई और ये surface charge density plate number one की हो गई। अब यहां देखने वाली बात यह है बेटा, दोनों प्लेट के ऊपर जो सरफेस चार्ज डेंसिटी है वो इक्वल है बट अपोजिट है। अब कंसेप्ट समझे, यहां पे दोनों प्लेट्स के ऊपर जो सरफेस चार्ज डेंसिटी है वो इक्वल है बट अपोजिट है। और ऐसा एक आर्टिकल हमने पढ़ लिया था कि पैरेलल प्लेट्स के ऊपर अगर इक्वल और अपोजिट सरफेस चार्ज डेंसिटी हो तो क्या होता है। देखिए बेटा फिर क्या होगा, प्लेट के इस साइड इलेक्ट्रिक फील्ड कितना होगा बेटा? जीरो, और इधर भी कितना होगा? जीरो। हाँ, इसके अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड होगा और वो कितना होगा बेटा? वो होगा सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन not, इतना इलेक्ट्रिक फील्ड होगा और वो प्लेट्स के बीच में ही होगा। तो फिर इलेक्ट्रिक फील्ड कितना हुआ लिख देते हैं, electric field intensity in between the plates कितनी होगी? वो तो लिख ही दिया, कितनी होगी बेटा? E equal to sigma upon epsilon naught. और बेटा एप्सिलॉन not क्यों आया? क्योंकि यहां पर एयर है। तो ये कितना हो जाएगा, सिग्मा की तो वैल्यू है क्यू अपॉन ए, तो ये हो गया Q upon epsilon naught A. इतना इलेक्ट्रिक फील्ड इनके बीच में होगा और ये इलेक्ट्रिक फील्ड यूनिफॉर्मली होगा, यानी दोनों प्लेट्स के बीच में इतना इलेक्ट्रिक फील्ड रहेगा और हर पॉइंट पे वो सेम रहेगा। कहीं पर भी चेक करें इन दोनों के बीच में इतना ही इलेक्ट्रिक फील्ड होगा। अब जब आपको इलेक्ट्रिक फील्ड पता लग गया है तो दोनों प्लेट्स के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस कितना है वो भी निकाल सकते हो आप। देखिए पोटेंशियल डिफरेंस between plates of capacitor. Potential difference बेटा वी से लिखेंगे और वो कितना होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड इनटू सेपरेशन। अब इलेक्ट्रिक फील्ड कहाँ से कहाँ तक है, यहाँ से इस प्लेट से लेके इस प्लेट तक है इतना, तो कितना सेपरेशन हुआ उसका, डी, यानी डी दूरी तक है वो। तो इलेक्ट्रिक फील्ड इनटू सेपरेशन। अब इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू कितनी है वो आप पहले ही निकाल चुके हो, कितनी है, Q upon epsilon naught A D. अब देखते हैं capacitance of capacitor, capacitance of capacitor C कितना होगा। देखिए कैपेसिटेंस ऑफ कैपेसिटर कितना होगा, इसका भी आप फार्मूला पढ़ चुके हैं, वो कितना होता है, चार्ज अपॉन पोटेंशियल डिफरेंस। तो बताइए बेटा प्लेट्स के ऊपर चार्ज कितना है, क्यू, और उनके बीच में पोटेंशियल डिफरेंस कितना है, वी। तो ये हो गया क्यू अपॉन वी। तो फिर सी कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा क्यू अपॉन वी की वैल्यू रख दीजिए, Q D upon epsilon naught A. कितना आएगा ये, क्यू से क्यू कट जाएगा तो कितना आया, epsilon naught A upon D. तो कैपेसिटेंस जो कैपेसिटर का आ रहा है वो आ रहा है epsilon naught A upon D. इतना जो है पैरेलल प्लेट कैपेसिटर का कैपेसिटेंस होगा। बेटा यहाँ एक ध्यान देने वाली बात यह है कि जो आपका कैपेसिटर है, पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है, यहाँ आपने जो दो प्लेट ली थी, two thin metallic plate parallel to each other जो आपने ली थी, इनके बीच में यहाँ पर, इनके बीच में यहाँ पर क्या होता है, वो होता है डाई इलेक्ट्रिक मीडियम। क्या रखेंगे यहाँ पे, डाई इलेक्ट्रिक मीडियम। तो हम क्या रखते हैं यहाँ पे, डाई इलेक्ट्रिक मीडियम। अब डाई इलेक्ट्रिक मीडियम में बेटा कुछ भी हो सकता है, क्लियर। जो डाई इलेक्ट्रिक मीडियम आप रख रहे हैं प्लेट के बीच में, यहां इन दोनों प्लेट्स के बीच में क्या होगा, डाई इलेक्ट्रिक मीडियम। अब डाई इलेक्ट्रिक मीडियम में आपका एयर हो सकता है, आपका पेपर हो सकता है, माइका हो सकता है, ग्लास सीट भी हो सकती है, ग्लास और भी चीजें हो सकती है। यानी डाइइलेक्ट्रिक क्या होते हैं? ये इंसुलेटर ही होते हैं। डाइइलेक्ट्रिक क्या होते हैं? ये इंसुलेटर ही होते हैं। तो आप जानते हैं एयर, पेपर, माइका, ग्लास क्या है ये? ये इंसुलेटर ही है। तो यानी इन दोनों प्लेट्स के बीच में आप क्या रखेंगे? डाइइलेक्ट्रिक मीडियम कुछ भी, या डाइइलेक्ट्रिक मटेरियल रखेंगे। तो अब आपको समझ में आया कि पैरेलल प्लेट कैपेसिटर में क्या होता है। सिंपली किसी भी कैपेसिटर में क्या होता है, दो कंडक्टर के बीच में इंसुलेटर होता है। एक आपने ये कंडक्टर लिया, एक आपने ये कंडक्टर लिया और बीच में आप इंसुलेटर रख दें, तो क्या बन जाएगा? ये कैपेसिटर बन जाएगा। अब उसकी जैसी शेप है वैसा ही नाम हो जाएगा। अगर आपने ये एक प्लेट ली और ये एक प्लेट ली, दो ऐसे पैरेलल प्लेट ले ली और बीच में आपने इंसुलेटर भर दिया, तो क्या हो जाएगा? ये पैरेलल प्लेट कैपेसिटर। आप सिलेंड्रिकल शेप देंगे तो वो सिलेंड्रिकल कैपेसिटर, आप स्फेरिकल शेप देंगे तो वो स्फेरिकल कंडक्ट, कैपेसिटर। पर जो बेसिक चीज है वो समझिएगा, कंडक्टर, इंसुलेटर, फिर कंडक्टर, इस तरीके से होगा। यानी दो कंडक्टर के बीच में इंसुलेटर होगा तो आपका क्या बन जाएगा? कैपेसिटर बन जाएगा। आप इस चीज को समझें।